दीपावली की शुरुवात किश्प्रकार हुई दीपावली शत्युक्स से जानी जाती है तब कार्तिक अमावश्या पर लच्छमी जी शमुद्र मन्थन से प्रकट हुई थी भगवान विश्णू ने उनसे इसी दिन विवाय किया इस अवसर के लिए एक पवित पंक्ती में दीपक जलाए गए तब ही से देवी लच्छमी की पूजा करने और उनके आशिरवात पाने के लिए दिवाली मनाई जाती है बाद में त्रेता योग में राक्छस राजा रामण को हराने के बाद भगवान राम इसी दिन 14 साल के बनबास के बाद अयोध्या लोटे थे तब भी दीपक पंक्ति में लाइनों में जलाय गय थे तो दीपावली भावे हो गए इसलिए दीपावली का पर धूमधाम से मनाये जाता है शम्रद्दी और धन के लिए लच्छमी की पूजा की जाती है उन से घर में बेवाव और शमपत्ति की प्राथन की जाती है इसी दिन राम की अयोध्या बाप्षी भी शुबता और मर्यादा की जीत को इस्थापित करता है जिस तरह राजा राम की बाप्षी की खुशी में अयोध्या को लोगों नो रोशन किया था यही परमपरया असंखे लोग आज आगे बढ़ा रहे हैं और दीपावल को घर को रोशन करते हैं